Hello student, welcome my YouTube channel learn and teach में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे lathe machine के बारे में कि lathe machine kya hota hai, इसका यूजेस के बारे में, आखिर में lathe machine का यूज कहाँ पे करते हैं, इसका Construction के बारे में, आखिर में कैसे बना होता है, कौन कौन पार्ट और कंपोनेंट से मिलकर बना होता है lathe machine, और फाइनली जानेंगे इसका वर्किंग के बारे में, आखिर में lathe machine कैसे काम किया जाता है और उसके सही से कौन कौन ऑपरेशन कर सकते हैं। स्टूडेंट अगर चैनल में नहीं आए हुए हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, हो सके टॉपिक समझ आने पर वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए स्टूडेंट, सबसे पहले समझते हैं क्या कि lathe machine kya hota hai. मैंने यहाँ पे एक्सप्लेनेशन लिख के बताइए lathe machine के बारे में, लिखी हुई क्या इसकी डेफिनेशन कि lathe machine को इंजन लेथ भी कहते हैं, इसे एक तरह का इंजन लेथ भी कह सकते हैं। ये एक प्रकार की प्रोडक्शन मशीन टूल है जो वर्कपीस से मेटल को रिमूव और हटाने के लिए उपयोग किया जाता है। इसके मुख्य भाग head stock, bed, tailstock, carriage, tool post, lead screw, chuck, leg आदि होता है। मीन्स कहने का मतलब है जो lathe machine होता है एक तरह का प्रोडक्शन मशीन टूल है। मीन्स प्रोडक्शन को यहाँ पे निकालने के लिए, प्रोडक्शन को बनाने के लिए इस lathe machine का यहाँ पे यूज किया जाता है। उसके सहयोग से बहुत सारे ऑपरेशन की जाती हैं। ठीक है, यहाँ पे मेन पर्पस हमारा lathe machine का क्या होता है कि यहाँ पे कोई भी अगर वर्कपीस है, कोई भी अगर मेटल का अगर बना हुआ वर्कपीस है तो उसके ऊपर से मटेरियल को रिमूव करना, ठीक है, उसके बाद उसमें अलग अलग ऑपरेशन करना मेन हमारा lathe machine का यही होता है। ठीक है, चलिए हम थोड़ा सा हम समझ लेते हैं इसका यूजेस के बारे में, आखिर में lathe machine का यूज कहाँ पे होता है। यहाँ पे लिख के बताइए क्या कि lathe machine का उपयोग कई ऑपरेशन करने के लिए किया जाता है, जैसे कि facing, turning, chamfering, boring, threading, drilling, knurling आदि ऑपरेशन किया जाता है। Lathe machine से ये सब जितनी भी ऑपरेशन आप कर सकते हैं। किसी को अगर थ्रेडिंग कटिंग करनी है तो इसके सहयोग से कटिंग कर सकते हैं। किसी को आपको अगर इसमें पाइप में अगर होलिंग या ड्रिलिंग करनी है तो उसमें वही कर सकते हैं। मीन्स अलग अलग ऑपरेशन इसके सहयोग से किया जाता है, चाहे फेस ड्रिलिंग हो या फिर कोई भी बोरिंग हो, नर्लिंग हो, तो ये सब प्रोसेस इसमें कर सकते हैं। ठीक है, इसका यूज कहाँ पे होता है, वर्कशॉप में इसका यूज किया जाता है, या फिर कोई भी अगर आपकी जो भी इंजीनियरिंग का जो कॉलेज है वहाँ भी आपको यहाँ पे सिखाने के लिए lathe machine का यूज किया जाता है, या ऑटोमोबाइल सेक्टर में यहाँ पे बड़ी बड़ी मशीनों का जो पार्ट कंपोनेंट बनानी होती है तो वहाँ पे यूज किया जाता है, या फिर मशीन इंडस्ट्री में किया जाता है इस lathe machine का उपयोग। ठीक है, चलिए आप समझते हैं इसका Construction के बारे में, आखिर में lathe machine कैसे बना होता है, कौन कौन पार्ट के क्या क्या नाम होते हैं। अब समझते हैं इसका Construction के बारे में, आखिर में कौन कौन पार्ट से मिलकर ये lathe machine बना होता है। ठीक है, देखिए सबसे पहले क्या है कि आपके सामने ये जो फिगर नजर आ रही है ये lathe machine की फिगर है। ठीक है, इसको हम बारीकी तरीके से समझते हैं। देखिए सबसे पहले क्या है कि नीचे की ये सतह को क्या बोलेंगे, एक तरह सरफेस बोलेंगे, मीन्स एक तरह का जमीन बोलेंगे। ठीक है, जमीन के ऊपर क्या होती है कि ये लेथ की जो मशीन की जो है फिट की जाती है इसके लेग को, ये लेग है, मीन्स एक तरह का इसे मजबूती से फिट करने के लिए सतह पे यहाँ पे बोल्ट का यूज किया जाता है। ठीक है, ये लेग है और ये भी लेग है। ठीक है, ये चीज को भी लेग बोलेंगे। ठीक है, दोनों तरफ का। ठीक है, और दोनों लेग को यहाँ पे बढ़िया तरीके से पकड़ कर रखती है बेस, इस चीज को बेस बोलेंगे। ठीक है, इसके ऊपर एक भाग होती है जिसको एक तरह का ट्रे बोलते हैं। ठीक, एक मेटलिक ट्रे होती है। ये ट्रे का यहाँ पर क्या काम होती है कि जब यहाँ पे वर्कपीस से, जब मेटल के जो वर्कपीस से जब यहाँ से मटेरियल को जब रिमूव की जाती है तो इसी के ऊपर जमा होती है। ठीक है, इसी में जमा होती है और लास्टली इसे निकाल दी जाती है। ठीक है, ये जो ट्रे है, ट्रे के ऊपर एक और यहाँ पे भाग होती है जिसको एक तरह बेड बोलते हैं, ठीक है। बेड में कहने का मतलब क्या है कि ये पूरी जितनी भी मैकेनिज्म होती है हमारा lathe machine की, उसकी जो मेन पर्पस वाली जो यहाँ पर मेन जो हमारा कंपोनेंट होती है पकड़ के रखती है, ठीक है। ये हमारा जो बेड है इसके ऊपर जो हमारा टेल स्टॉक है ये भी स्लाइडिंग करता है, इसके ऊपर जो हमारा जो हेड स्टॉक है इसके ऊपर रखी हुई रहती है और इसे हमारी जितनी भी ये जो नज़र आ रही है आपके सामने कैरिज को भी यहाँ पे मूवमेंट कराने का मेन बेसिक पर वर्क करता है हमारा बेड, ठीक है। मीन्स एक तरह का बेड होती है, मीन्स इसके ऊपर यहाँ पे एक तरह गाइड वे वे लगे होते हैं, ठीक है। तो ये ऑरेंज रंग वाली इसको बेड बोलेंगे, ठीक है। अब क्या होती है कि बेड के बाद क्या होती है, बेड में कुछ कुछ कंपोनेंट होते हैं, ये चीज़ को समझ लेते हैं, ठीक है। ये कंपोनेंट सबसे पहले ये जो कंपोनेंट जो लगी होती है ये चीज़ को क्या बोलते हैं, फीड बॉक्स बोलते हैं। फीड बॉक्स में कहने का मतलब है कि हमारे यहाँ दो रड का यूज करते हैं। पहला ये जो रड नजर आ रही है ये रड को क्या बोलते हैं, लीड स्क्रू रड। ये जो स्क्रू होती है हमारे जो कैरिज को हो लेफ्ट और राइट डायरेक्शन में मूवमेंट करने का काम करती है जब ऑटोमेटिक इसमें ऑपरेशन की जाती है, ठीक। मीन्स ऑटोमेटिक जब थ्रेडिंग कटिंग होती है तो जाके ये हमारा लीड स्क्रू रड का यूज किया जाता है, ठीक। अब क्या है कि जस्ट इसके नीचे एक और रड का यूज करते हैं जिसको एक तरह क्या बोलते हैं, फीड रड बोलते हैं। हमारा कैरिज को यहाँ पे लेफ्ट और राइट डायरेक्शन में मूवमेंट करती है जब स्लाइडिंग कराना हो तब, ठीक है। जब इसमें थ्रेडिंग कटिंग करते हैं और ऑटोमेटिक जो यहाँ पे वर्क करता है उसको लीड स्क्रू रड के सहयोग से हमारा कैरिज यहाँ पे लेफ्ट एंड राइट डायरेक्शन में मूवमेंट करता है, ठीक है। अब जैसे ही मैनुअली इसे इधर उधर मूवमेंट कराना हो तो हम ये फीड रड के सहयोग से इसे मूवमेंट कराते हैं, ठीक है। यहाँ पे एक तरह का स्पीड कंट्रोल होती है कि हमें कितनी स्पीड से इसे मूवमेंट करानी है लीड स्क्रू रड के सहयोग से कैरिज को। तो यहाँ पे एक तरह का यहाँ पे फीड बॉक्स में लगी होती है स्पीड कंट्रोल, एक, एक तरह का हमारा स्विच है, ठीक है। ये जो नज़र आ रही है पीले रंग की, ये चीज़ को क्या बोलते हैं, एक तरह का कैरिज बोलते हैं, ठीक है। कैरिज क्या होती है, एक गाड़ी की सामान होती है, मीन्स इसके ऊपर बहुत सारे कंपोनेंट लदे होते हैं और ये यहाँ पे मूवमेंट करने का काम करती है लेफ्ट और राइट डायरेक्शन में, ठीक है। जब इसे ऑटोमेटिक यहाँ पे इसे रोटेशन मीन्स ऑटोमेटिक इसे स्लाइडिंग करानी होती है तो यहाँ पर लीड स्क्रू रड के सहयोग से इसे ऑटोमेटिक यहाँ पे स्लाइडिंग कर सकते हैं जब थ्रेड कटिंग करनी होती है तब, ठीक है। और यहाँ पे जो लीड स्क्रू जो रड यहाँ पे जो वर्क करती है किसके सहयोग से करती है, यहाँ पे दो को यहाँ पे स्विच का मीन्स एक तरह का हम लोग हैंडल का यूज करते हैं, ठीक है। ये दो को हैंडल है। पहला हैंडल को हम क्या बोलते हैं, स्क्रू कटिंग इंगेज रड बोलते हैं। मीन्स जब इस इंगेज करनी होती है, यहाँ पे एक नट होती है हाफ नट, या हाफ नट के सहयोग जब इसे इंगेज करते हैं तो ऑटोमेटिक यहाँ पे ये हमारा कैरेज यहाँ पे मूवमेंट करती है लेफ्ट से राइट की ओर और, थ्रेड कटिंग करते जाती है। जितनी हमें स्पीड से रोटेशन कराएंगे उतनी स्पीड से हमारा थ्रेड के बीच गैपिंग बनेगी, ठीक है। अब क्या है, जस्ट इसके नीचे वाली एक और हैंडल होती है, इसको क्या बोलते हैं, एक तरह का फीड इंगेज लीवर बोलते हैं। दूसरी वाली यहाँ पे हमें यहाँ पे आगे पीछे मूवमेंट कराने के लिए, मीन्स क्रॉस डायरेक्शन मूवमेंट कराने के लिए वो भी ऑटोमेटिक यहाँ पे ये दोनों यहाँ पर हैंडल का यूज करते हैं, ठीक है। ये जो कैरिज के ऊपर एक और यहाँ पे हैंडल लगी होती है सर्कुलर जैसी, ये चीज को क्या बोलते हैं, एक तरह का कैरिज ट्रेवर्सिंग व्हील इसको बोलते हैं। इस एक तरह का व्हील जैसी होती है, यहाँ पे इसको जब रोटेशन कराते हैं अगर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में तो ये राइट की ओर मूवमेंट करती है। अभी एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेशन करेगा तो ये लेफ्ट की ओर मूवमेंट करेगी। हमारा ये जो नजर आ रही है हमारा कैरिज और इसके सहयोग से यहाँ पे मूवमेंट करती है, ठीक है। ये हमारे हैंडल के सहयोग से, ठीक है। एक और हैंडल होती है जिसे एक तरह क्रॉस स्लाइड व्हील बोलते हैं, ठीक है। क्रॉस डायरेक्शन में ये मूवमेंट कराने के लिए हमारा इस कैरिज को यहाँ पे मूवमेंट कराने के लिए इस यहाँ पे इसे यूज किया जाता है, ठीक है। ये कि हमारी जो कैरिज होती है इसके ऊपर वाले कंपोनेंट के बारे में समझ लेते हैं, ठीक है। ये थोड़ा बारीकी तरीके से समझिएगा। देखिए सबसे पहले क्या है कि यहाँ पे एक तरह का क्या होती है, इसके ऊपर एक सेडल का यूज किया जाता है, ठीक है। यहाँ एक बेड होती है, ये चीज़ को बेड बोलेंगे। बेड के ऊपर एक सेडल रखी होती है, ठीक है। सेडल का यहाँ पे क्रॉस डायरेक्शन मूवमेंट कराना होता है, अब बेड का यहाँ पे लेफ्ट और राइट डायरेक्शन मूवमेंट कराना होता है, ठीक है। और यहाँ पे क्रॉसली डायरेक्शन में क्रॉसली यहाँ पे मूवमेंट करती है हमारा सेडल, ठीक है। अब क्या है कि ये जी ये जो है, अरे ये चीज़ को क्या बोलेंगे, एक तरह टूल पोस्ट बोलेंगे। ये चीज़ को ध्यान रखिएगा, ये चीज़ को टूल पोस्ट बोलेंगे। और टूल पोस्ट के ऊपर यहाँ पे एक तरह का सर्कुलर होती है, सर्कुलर डी जैसी, इसको एक तरह का कंपाउंड रेस्ट बोलते हैं, ठीक है। कंपाउंड रेस्ट को यहाँ पे मूवमेंट कराने के लिए, मीन्स कौन सी डायरेक्शन मूवमेंट कराने के लिए यहाँ पे कंपाउंड स्लाइड का यूज किया जाता है, ठीक है। कंपाउंड स्लाइड एक तरह हैंडल बोल सकते हैं, इसके सहयोग से हम इस कंपाउंड रेस्ट को यहाँ पे मूवमेंट करा सकते हैं, हमें कौन सी एंगल में कितनी मोड़नी है, ठीक है। और कंपाउंड रेस्ट के ऊपर एक लगी होती है जिसे एक तरह टूल होल्डर बोलते हैं, ठीक है। ये टूल होल्डर का काम होती है कि टूल को बढ़िया तरीके से पकड़ कर रखना, ठीक है। ये टूल को होल्डर को आप खोल के बाहर निकाल सकते हैं और आपको जिस टाइप का टूल यहाँ पे इसमें फिट करनी है, फिट करने के बाद यहाँ पे टूल पोस्ट में इसे फिट कर सकते हैं, ठीक है। ये चीज़ को रेड वाली को यहाँ पे क्या बोलेंगे, टूल बोलेंगे, ठीक है। एक तरह के यहाँ पे शार्प टूल होती है जो यहाँ पे हम जैसे वो वर्क पीस के ऊपर सटाते हैं तो यहाँ पे एक तरह का उसे एक तरह का यहाँ पे थ्रेडिंग करने लगती है या फिर उसे मेटल को रिमूव करने लगती है अगर जोन से आपको इसमें प्रोसेस करते हैं उसके दौरान, ठीक है। अब क्या होती है, ये जो नजर आ रही है आपके सामने, ये चीज़ को क्या बोलेंगे, एक तरह का हेड स्टॉक बोलेंगे, ठीक है। जो हमारा lathe machine के हेड होती है, मेन हमारा जो जितनी गियर मैकेनिज्म होती है, जितनी अब वोल्टेज लेती है हमारा lathe machine, जितनी यहाँ पे स्टार्ट और स्टॉप करने का जो सिस्टम होती है, इंडिकेट करने का जो सिस्टम होती है, सारे इसमें लगी होती है, ठीक है। तो मेन हमारा ये हेड स्टॉक हो जाती है lathe machine की। देखिए सबसे पहले क्या है कि ये एक तरह का क्या बोलेंगे, एक तरह गियर बॉक्स बोलेंगे, ठीक है। इसके अंदर गियर बॉक्स होती है। गियर बॉक्स को यहाँ कंट्रोल करने के लिए दो को यहाँ पे एक तरह का हैंडल का यूज किया जाता है, ठीक है। दोनों हैंडल को गियर बॉक्स कंट्रोल हैंडल बोल सकते हैं, ठीक है। अब क्या है कि दो को और हैंडल होती है जिसको एक तरह का हम लोग ड्राइविंग क्लच कंट्रोल लीवर बोलते हैं। लीवर में इस कहने का मतलब है कि हमारा जो यहाँ पे चक है आखिर में इसको धीरे धीरे कितनी आगे की ओर मूवमेंट करानी है उसके कंट्रोल करता है स्पीड को इंगेज और डिसएंगेज करके, ठीक है। तो ये मेरे इंगेज और डिसएंगेज करने का काम होती है। अब क्या है, जस्ट इसके ऊपर की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे एक तरह का हमारा लाइट होती है रेड रंग की, इंडिकेट करती है जब हमारा जो ये lathe machine जब चालू हो जाती है तब। यहाँ एक बटन होती है जो स्टार्ट बटन होती है, उसके बाद स्टॉप बटन होती है, एक तरह का यहाँ पे एक तो और बटन होती है जिसका कूलेंट बटन बोलते हैं। ये कूलेंट बटन का क्या काम होती है कि ये जो आ रही है आपके सामने कूलेंट पाइप, ये चीज़ को क्या बोलेंगे, एक तरह कूलेंट पाइप बोलेंगे। मीन्स इसके सहयोग से जब यहाँ पे जब प्रोसेस करते हैं, हम ऑपरेशन करते हैं, तो यहाँ पे क्या होती है कि हमारा जो टूल है और हमारा ये वर्कपीस है काफ़ी गर्म हो जाती है, उसे कूलेंट करने के लिए, ठंडा करने के लिए यहाँ पे एक तरह का यहाँ पे एयर मारी जाती है, ठीक है। तो इसको कूलेंट पाइप बोलेंगे। इसके ऊपर एक तरह का क्या बोलेंगे, एक तरह लाइट लगी होती है। जब आप नाइट में अगर वो उससे वर्क करता है, अगर नाइट में आपको वर्क करना है इसके ऊपर lathe machine पे, तो यहाँ पे बारीकी तरीका से देखने के लिए अच्छी लाइटिंग की जरूरत पड़ती है, जिसको लाइट यहाँ पे यूज किया जाता है, ठीक है। अब क्या है, आगे वाली भाग के हम थोड़ा समझ लेते हैं। ये भाग को क्या बोलते हैं, एक तरह का फोर जॉब चक बोलते हैं। ये एक तरह का चक होती है जो यहाँ पर रोटेशन करती है, ठीक है, रोटेशन करती है और यहाँ पे वर्कपीस को बढ़िया तरीके से पकड़ने का काम करती है, या बढ़िया तरीके से पकड़ के उसे मजबूती से पकड़ कर रखती है और उसे रोटेशन कराती है, ठीक है। और रोटेशन कराने के लिए यहाँ पे स्पिंडल का यूज करते हैं। स्पिंडल हमारा कनेक्ट हो जाती है अंदर वाली जो मैकेनिज्म के साथ जिसमें मोटर भी होती है और जितनी भी गियर मैकेनिज्म होती है, ठीक है, इसके साथ ये कनेक्ट हो जाती है, ठीक है। इसके ये हमारा जो चक है जो हमारा वर्कपीस को बढ़िया तरीके से पकड़ कर रखती है, तो क्या होती है कि इसे और भी अच्छी तरीके से इसे बेंड ना हो जाए, हमारा वर्कपीस अगर लंबी है तो उसे बढ़िया तरीके से पकड़ कर रखने के लिए इसे हम टेल स्टॉक का यूज करते हैं, ठीक है। ये एक तरह का हमारा क्या है, इसे एक तरह का टेल स्टॉक बोलेंगे। और टेल स्टॉक को एक तरह का ये क्या बोलेंगे, ऊपर वाली भाग को एक तरह का ये हमारा एक तरह का इसे हैंडल है जिसको एक तरह का रैम क्लैम्प बोलते हैं। मीन्स जहाँ पर हमें फिक्स करनी है हमारा ये जो आ रही है रैम को, तो वहाँ पर इसे बढ़िया तरीके से इसे क्लैम्प कर सकते हैं, ठीक है। अब क्या होती है कि जस्ट इसके आगे एक यहाँ पे एक तरह लगी होती है एक तरह का नोकीला सी, इसको क्या बोलते हैं, एक तरह का हम लोग डेड सेंटर बोलते हैं। डेड सेंटर में इस कहने का मतलब क्या है कि अगर हमारा कोई भी वर्कपीस अगर लंबी है तो उसे बेंड ना हो जाए, उसे बढ़िया तरीके से एक सेफली डायरेक्शन में पकड़ कर रखने के लिए इस हम डेड सेंटर का यूज करते हैं, ठीक है। अब क्या है कि डेड सेंटर के याद रखिएगा, अगर यही डेड सेंटर अगर ये साइड रहती है तो ये रोटेशन करती है, तो इसको क्या बोलते हैं, एक तरह का हमने नोट के तौर पर बताई कि लाइव सेंटर बोलते हैं, ठीक है। लाइव रहती कि मीन्स अगर ये चौक के जगह यहाँ पे कहीं कहीं दूसरी lathe machine में आप इसे यहाँ पे लाइव सेंटर का यूज किया जाता है, ठीक है। अगर ये साइड में रहेगी तो उसे डेड सेंटर, ये साइड में रहेगी तो उसे लाइव सेंटर इसे बोलते हैं, ठीक है। अब क्या होती है कि ये हमारा जो टेल स्टॉक है, जो टेल स्टॉक है तो इसे यहाँ पे मूवमेंट कराने के लिए एक गाइड वे का यूज करते हैं जो हमारा बेड के ऊपर लगी होती है। गाइड वे है, कैरिज को भी यहाँ पे यहाँ पे क्रॉसली मूवमेंट कराने के लिए यहाँ पे गाइड वे लगी होती है, ठीक है। तो ये चीज को गाइड वे बोलेंगे। ये हमारा एक तरह का जो टेल स्टॉक का हैंडल है, ठीक है। जब इसे हम क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेशन कराते हैं तो इसे क्या काम करती है कि हमारा धीरे धीरे वर्कपीस को बढ़िया तरीके से पकड़ कर रखती है, ठीक है, पूरी बढ़िया तरीके से। और एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेशन कराएंगे तो ये धीरे धीरे खोल देगी, अगर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेशन कराएंगे तो इसे पकड़ कर रखेगी, ठीक है। मीन्स यहाँ पर गाइड वे के ऊपर ये मूवमेंट करती है, ठीक है। अब क्या है कि यहाँ पे एक रैक का यूज करते हैं, ठीक है। अब क्या होती है रैक यहाँ पे मेन यहाँ पे बेसिक पे यही वर्क करती है कि हमारा जितनी भी यहाँ पे जो हमारा गाइड वे है सही डायरेक्शन मूवमेंट कराए हमारा जो भी टेलीस्कोप को, ठीक है।
अब क्या होती है, ये चीज़ को हमें एप्रॉन बोलते हैं, मीन्स एक तरह का कैरिज का कवर होता है, ठीक है। और इसके अंदर कुछ कैरिज के मैकेनिज्म भी लगे होते हैं, ठीक है। और ऊपर में जो डेड सेंटर होती है वो रोटेशन नहीं करती है, ठीक है, वो अपनी जगह स्थिर रहती है। सिर्फ यहाँ पे जो हमारा जो चक है वही रोटेशन करता है और वर्कपीस को रोटेशन कराता है, ठीक है। तो इस तरह से इसकी पूरी Construction हो जाती है।
चलिए अब समझते हैं इसका वर्किंग के बारे में। आखिर lathe machine के सहयोग से कैसे आखिर में कोई भी वर्कपीस के ऊपर थ्रेडिंग यहाँ पे की जाती है या फिर नर्लिंग प्रोसेस की जाती है। देखिए सबसे पहले क्या है कि ये हमारा क्या है वर्कपीस है, ठीक है, वर्कपीस है तो यहाँ पे चक में से फिट कर दीजिए। फिट करने के बाद यहाँ पे जो हमारा टेल स्टॉक है लास्टली जो हमारा डेड सेंटर में यहाँ पे फिट कर दीजिए, ठीक है। यहाँ पे हैंडल के सहयोग से टाइट कर दीजिए। टाइट करने के बाद अब क्या है, जैसे ही हम यहाँ पे lathe machine को ऑन करते हैं, ऑन करने के लिए स्टार्ट बटन को जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो लाइट यहाँ पे जल जाएगी। लाइट जैसे ही यहाँ पे चालू हो जाएगी तो यहाँ पे ये रोटेशन करने लगेगी स्पिंडल। स्पिंडल जब रोटेशन करेगी तो हमारा चक को भी रोटेशन कराएगी और उसके साथ जो कनेक्ट है हमारा जो एक तरह का पकड़ के रखी हुई जॉब को चक, तो ये भी रोटेशन करने लगेगी, ठीक है। ये रोटेशन जब करेगी, अब जैसे कि नीचे वाली जो भाग है टूल पोस्ट और हमारा टूल पोस्ट जो पकड़ के रखी है टूल होल्डर को, और टूल होल्डर यहाँ पे जैसे ही हम यहाँ पे इस ऊपर वाले वर्क पीस में जैसे सटाते हैं तो क्या होती है कि ऊपर वाले शार्प एज इसकी यहाँ पे यहाँ पर एक तरह का कटिंग करते जाएगी, मेटल को रिमूव करते जाएगी, मेटल रिमूव होकर हमारा इस ट्रे में जमा होती जाएगी, ठीक है। और जैसे ही हमें प्रोसेस करनी है तो धीरे धीरे इसे आगे की ओर हमारा सेडल को यहाँ पर मूवमेंट कराएंगे। जैसे जैसे हमें अगर इसे लेफ्ट और राइट डायरेक्शन में मूवमेंट करानी है तो इसके सहयोग से यहाँ पे हम इस ये जो है अरे कैरिज को आगे पीछे मूवमेंट करेंगे, ठीक है। इस तरह से इसे मूवमेंट कराने के बाद एक यहाँ पे ऑपरेशन कर सकते हैं, आपको जिस टाइप के ऑपरेशन करनी है, जैसे कि हम यहाँ पे थ्रेडिंग ऑपरेशन कर रहे हैं तो धीरे धीरे थ्रेडिंग हो जाएगी, ठीक है। अगर आपको अगर ऑटोमेटिक थ्रेडिंग करनी है तो यहाँ पे एक यूज करते हैं एक तरह का ये जो है अरे ऊपर वाले लीड स्क्रू रॉड का यूज किया जाता है। इसको जब ये बटन को जब ये जो है अरे हैंडल को जब यहाँ पर दबाइएगा तो यहाँ पे एक यहाँ पे हाफ नट होती है, हाफ नट यहाँ पे क्या होगी तो हमारा ये इसको इंगेज कर देगी, ये हमें ये नजर आ रही है लीड स्क्रू रॉड को इंगेज कर देगी। इंगेज होने के बाद ये ऑटोमेटिक यहाँ पे या धीरे धीरे यहाँ पे एक एक एम एम यहाँ पे डिस्टेंस छोड़ते हुए हमारा इसके ऊपर थ्रेडिंग थ्रेड बनाने लगेगी, मीन्स थ्रेड को कटिंग करने लगेगी और आगे की ओर ऑटोमेटिक बढ़ते जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से ये भी यहाँ पे ऑटोमेटिक यहाँ पर रोटेशन करने लगेगी जब ये ये ऑटोमेटिक जब काम होती है तब, ठीक है। तो ऑटोमेटिक जब यूज करते हैं तभी यहाँ पे लीड स्क्रू रड का यूज किया जाता है। और यहाँ पे एक तरह का दोनों यहाँ पे जो नजर आ रही है आपके सामने, ये जो कैरिज के ऊपर जो लगे हुए हैंडल का इसका यूज करते हैं इंगेज और डिस एंगेज कराने के लिए, जब ऑटोमेटिक जब यूज करनी होती है तब, ठीक है। तो इस तरह से इसके ऊपर देख सकते हैं वर्कपीस के ऊपर थ्रेडिंग या प्रोसेस कर दी और यहाँ पे थ्रेडिंग होने के बाद मेटल रिमूव हो जाती है और हमें एक अच्छी जॉब को यहाँ पे थ्रेडिंग मिल जाती है, ठीक है। तो इस तरह से lathe machine के सहयोग से हम ये सब प्रोसेस कर सकते हैं। मुझे आशा है कि आपको lathe machine के बारे में बढ़िया तरीके से समझ में आ चुका होगा कि lathe machine kya hota hai, आखिर में कैसे इसका यूज किया जाता है, कौन पार्ट कंपोनेंट का नाम होते हैं और इसका वर्किंग कैसे होता है। तो वीडियो देखने का thank you. Channel में नए आए हुए हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।